पाकिस्तान क्रिकेट टीम इन दिनों बांग्लादेश के साथ टेस्ट सीरीज खेल रही है। सीरीज के पहले ही मैच में पाकिस्तान को 10 विकेट से करारी हार का सामना करना पड़ा था। इस हार के बाद से पाकिस्तान टीम का जमकर मजाक भी बन रहा है। वहीं कुछ पाकिस्तान के ही पूर्व क्रिकेटर टीम मैनेजमेंट से लेकर खिलाड़ियों तक पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं इस हार के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पाकिस्तान क्रिकेट की समस्याओं के बारे में बताया। इतना ही नहीं, मोहसिन नकवी का कहना है कि अब खिलाड़ियों का सिलेक्शन एआई के जरिए हो रहा है। बांग्लादेश से मिली हार के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के पास खिलाड़ियों की कमी है, वहीं अब देश में चैंपियंस कप खेला जाएगा, जिसमें 80 फीसदी खिलाड़ियों का सिलेक्शन एआई द्वारा किया गया है। इसके अलावा बाकी 20 फीसदी खिलाड़ियों का चयन सिलेक्शन कमेटी द्वारा किया गया है। मोहसिन नकवी का कहना है कि अभी तक पाकिस्तान क्रिकेट के पास खिलाड़ियों की कमी थी। इंजरी के बाद जब खिलाड़ियों के रिप्लेसमेंट की बात आती थी तो चयनकर्ता पीछ मुड़कर देखते थे तो उनको पास पर्याप्त खिलाड़ी नहीं होते थे। चैंपियंस कप के बाद हमारे पास सभी खिलाड़ियों का डाटा आ जाएगा, जिससे अगर कभी किसी खिलाड़ी को रिप्लेस किया जाएगा तो हमारे पास खिलाड़ियों की लिस्ट होगी, जिसमें से हम चुन सकेंगे।